nasa Hindi news channel के नए वीडियो देखने के लिए लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। ISRO ने chandrayaan 3 mission के बीच एक बड़ा टेस्ट कर डाला। ISRO वैज्ञानिकों ने Gaganyaan के propulsion system का सफल hot test किया है, यानी उसके propulsion system को कुछ देर चलाकर देखा गया कि वो सही से काम कर रहा है या नहीं, इससे कितनी ऊर्जा मिल रही है, यह कितना सुरक्षित है। ISRO ने Tamil Nadu के Mahendragiri स्थित IPRC में Gaganyaan के service module propulsion system का hot test किया। Hot test मतलब उसके इंजनों को कुछ देर तक चलाकर देखा गया, उससे कितनी ऊर्जा मिल रही है यहाँ जांचा गया। propulsion में किसी तरह की बाधा तो नहीं आ रही है, सारे इंजन एक साथ काम कर रहे हैं या नहीं। एक मिनट उनतीस सेकंड चले इस टेस्ट में Gaganyaan के service module propulsion system SMPS ने बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाई। इस टेस्ट के दौरान पांच लिक्विड एपोजी मोटर लैम इंजनों की जांच की गई। ये 440 न्यूटन थ्रस्ट पैदा करते हैं। इसके अलावा solar reaction control system RCS thrusters की जांच की गई। ये 100 न्यूटन थ्रस्ट पैदा करते हैं। Gaganyaan का service module दो तरह के ईंधनों पर चलने वाला सिस्टम है। यह ऐसा सिस्टम है जो ऑर्बिटल मॉड्यूल यानी Gaganyaan के कैप्सूल को ऑर्बिट में ले जाने में मदद करेगा, धरती के चारों तरफ चक्कर लगाने में मदद करेगा, ऑर्बिट में चक्कर लगाते समय नियंत्रण करने में मदद करेगा, साथ ही डीबूस्टिंग यानी गति कम करेगा। अगर किसी तरह की समस्या आती है तो mission को अबॉर्ट किया जा सके। 440 न्यूटन की ताकत के जरिए ही propulsion system Gaganyaan capsule को ऊपर की तरफ ले जाएगा, जबकि आरसीएस कैप्सूल को सही दिशा में ऊंचाई हासिल करने में मदद करेंगे। इस दौरान service module propulsion system, tank feed system, helium pressurisation system, flight qualified thrusters और कंट्रोल कंपोनेंट्स की जांच की गई। ये टेस्ट दो अलग अलग चरणों में किए गए। पहला चरण 250 सेकंड का था, दूसरा 2750 सेकंड्स का था। ISRO के liquid propulsion system centre LPSC ने Gaganyaan के service module propulsion system की डिजाइनिंग और डेवलपमेंट किया है। इस टेस्ट के बाद अब Gaganyaan के पूरे इंटीग्रेटेड मॉड्यूल का टेस्ट होगा। Gaganyaan के पांच टेस्ट और होने हैं, सामान्य और असामान्य स्थितियों में। उनमें सफलता मिलने के बाद ही mission को आगे बढ़ाया जाएगा।